Hello everyone, welcome to SHIVAM COACHING CLASSES. आज हम पढ़ेंगे प्रश्नावली एक दशमलव पाँच। आइए अब देखते हैं दूसरे प्रश्न को। निम्नलिखित संख्याओं के वर्गमूल दशमलव के दो स्थानों तक ज्ञात कीजिए। इसका कहने का मतलब है कि आपको वर्गमूल तो वैसे ही ज्ञात करना है, लेकिन जो संख्याएँ दशमलव वाली होती हैं तो दशमलव के बाद हमें दो संख्याएँ ज्ञात करनी है, तभी उसका उत्तर पूरा होगा। तो देखिए पहला प्रश्न शून्य दशमलव नौ। शून्य दशमलव नौ को हम लेते हैं, हमने ये ले लिया। अब देखिए दशमलव के बाद सिर्फ नौ है और नौ के पीछे कोई संख्या नहीं है, तो हम यहाँ पर लगा लेते हैं शून्य। ये एक हमारी जोड़ी बन गई। उसके बाद हम लगा लेते हैं दो शून्य और, तो हमारी यहाँ पर जोड़ियाँ बन गई हैं। अब हम शून्य को लेते हैं पहले, शून्य शून्य शून्य, ये माइनस होगा तो क्रॉस ही आएगा। अब यहाँ पर पॉइंट हम लगा लेते हैं और नब्बे को हम ले आते हैं नीचे। यहाँ पर शून्य में शून्य प्लस किया तो शून्य ही आएगा। अब देखिए हमारे पास नब्बे है, यहाँ पर शून्य है मतलब कोई संख्या नहीं है, तो हम यहाँ पर कोई ऐसी संख्या ले सकते हैं जिसका उसी संख्या से गुणा करने पर नब्बे आए। मतलब पहले स्टार्टिंग में जो प्रोसेस होता था वही हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर हम लेंगे नब्बे से नब्बे आने वाली या नब्बे से छोटी संख्या आने वाली संख्या है नौ। नौ गुणा नौ कितना होता है, नौ नियम इक्यासी। तो हम यहाँ ले लेते हैं नौ नियम इक्यासी। माइनस करने पर यहाँ पर फिर से नौ बचेगा। अब ये दो शून्य हम फिर नीचे ले आते हैं, यहाँ पर नौ को जोड़ देते हैं, ये हो गया अट्ठारह। ठीक है, अब ये अट्ठारह हुआ, यहाँ पर नौ सौ हुआ। अब हम कौन सी संख्या ले सकते हैं, देखिए अट्ठारह के बाद अगर हम चार लेते हैं, चार चौक सोलह का छः, हाथ आई एक, चार अट्ठे बत्तीस और एक तैंतीस का तीन, हाथ आई तीन, चार एकम चार और तीन सात, सात सौ छत्तीस, जो कि बहुत छोटी है नौ सौ से। हम पाँच लेकर देखते हैं, एक सौ पचासी बटे एक सौ पचासी गुणा पाँच, पाँच पंचे पच्चीस, हाथ आई दो, पाँच अट्ठे चालीस और दो बयालीस, यहाँ आया चार, पाँच एकम पाँच चार नौ, नौ सौ पच्चीस, जो कि ज़्यादा हो जाएगा नौ सौ से, तो हम चार ही लेते हैं। तो यहाँ पर चार लेने पर सात सौ छत्तीस हम लिखते हैं। दस में से छः गया चार, नौ में से तीन गया छः और नौ में से सात गया दो, दो सौ चौंसठ यहाँ बचता है हमारे पास। देखिए अब हमारे पास दशमलव के दो अंकों तक संख्या ज्ञात हो गई है, तो यह है हमारा उत्तर बराबर शून्य दशमलव नौ चार। कुछ आंसर, कुछ उत्तर होते हैं किताब में जो दिए होते हैं वो अप्रॉक्स लिए होते हैं। अगर हम इसके बाद एक संख्या और लेंगे तो उसके बाद आएगा आठ। अब आठ लेने के बाद आप यहाँ पर आठ बार में यहाँ इसको डिवाइड करेंगे, आठ लेने के बाद ये जो तीसरी संख्या है वो पाँच से ज़्यादा हुई तो इसे हम पाँच कह देते हैं। तो पुस्तक में इसका आंसर शून्य दशमलव नौ पाँच दिया गया है, वो अप्रॉक्स लेकर, लगभग लेकर दिया गया है। बिल्कुल करेक्ट आंसर इसका शून्य दशमलव नौ चार होगा, क्योंकि हमें केवल दो संख्या तक ही ज्ञात करना है। दूसरा प्रश्न है सोलह दशमलव आठ एक। सोलह दशमलव आठ एक, सॉरी, मैं पहले प्रश्न में पहुंच गई, हमारा दूसरा प्रश्न है यहाँ पर पाँच। पाँच को हमें लेना है यहाँ इस तरह से। पाँच के बाद देखिए, पाँच जब भी लिखा जाएगा उसके बाद हम दशमलव लगा सकते हैं। दशमलव लगाकर हम यहाँ लगाएंगे दो शून्य, फिर से दो शून्य, क्योंकि हमें दो अंक तक उसके दशमलव के दो अंक तक हमें उत्तर चाहिए, इसलिए हमने चार शून्य लगाए दो जोड़ियों में। ठीक है, अब पाँच को हम लेंगे दो दूना चार, घटा देंगे, बचेगा एक, यहाँ पर जोड़ देंगे दो को, ये हो जाएगा चार। अब यहाँ पर एक बचा, दशमलव यहाँ लगा दिया हमने, और ये दो शून्य जो है पहले वाले ये हम नीचे ले गए। ठीक है, यहाँ तक सभी को समझ में आया। ये हो गया सौ, पाँच में से एक बच, चार बचा, चार गया बचा एक, और ये दो शून्य आ गए यहाँ, ये बन गया सौ, और ये है हमारा चार। अब चार के पीछे हम कौन सी संख्या लें कि सौ से कुछ कम आए, तो हम लेकर देखते हैं चार और पाँच, पैंतालीस गुणा पाँच, पाँच पंचे पच्चीस, पाँच चौक बीस और दो, पाँच चौक बीस और दो बाईस, तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा। तो हम क्या लेंगे, हम दो लेकर देखते हैं, चार और दो गुणा दो, दो दूने चार, दो चौक आठ, चौरासी। ठीक है, लेकिन इससे ज़्यादा भी कुछ हो सकता है क्या? तिरालीस गुणा तीन, तीन तिया नौ, तीन चौक बारह, नहीं, ये हमें नहीं लेना चाहिए, हमें चौरासी ही लेना होगा जो कि सौ से कम है। तो यहाँ पर हम दो लेते हैं, यहाँ भी दो, यहाँ लिखते हैं चौरासी। ठीक है, सभी को समझ में आ जाएगा ये। अब इसे हम घटाते हैं, दस में से चार गया छः, और यहाँ नौ में से आठ गया एक, यहाँ पर कुछ नहीं बचा, सोलह बचा। अब इसके पीछे हम ये संख्याएं लिख देते हैं दोनों शून्य। ठीक है, इधर जोड़ लेते हैं दो को, ये हो जाएगा चौवालीस। चौवालीस के बाद अब देखिए ये हो गया सोलह सौ। सोलह सौ, अब चौवालीस में हम क्या गुणा करें कि सोलह सौ से कम या सोलह सौ आ जाए, तो देखिए चौवालीस, इसके पीछे दो गुणा दो, दो दूना चार, दो चौक आठ, दो चौक आठ, आठ सौ चौरासी, ये तो सोलह सौ है, जस्ट डबल है इसका। तो हम बड़ी संख्या लेते हैं, चार चार पाँच ले लेते हैं, पाँच, पाँच पंचे पच्चीस, पाँच चौक बीस और दो बाईस, पाँच चौक बीस और दो बाईस, दो हज़ार दो सौ पच्चीस, कुछ ज़्यादा ही बड़ा हो गया अब ये, सोलह सौ पच-, सोलह सौ से भी ज़्यादा हो गया। हमें तीन या चार ही लेना होगा। चार सौ चौवालीस गुणा चार, चार चौक सोलह का, चार चौक सोलह का छः, हाथ आई एक, चार चौक सोलह और एक सत्रह का सात, हाथ आई एक, चार चौक सोलह और एक सत्रह, सत्रह सौ छिहत्तर, चार भी ज़्यादा है, हमें तीन ही लेना होगा। इसका मतलब चार चार तीन गुणा तीन, तीन तिया नौ, तीन चौक बारह का दो, हाथ आई एक, तीन चौक बारह और एक तेरह, ये सही है, तेरह सौ उनतीस तीन बार में।
दस में से नौ गया एक, नौ में से दो गया सात, पाँच में से तीन गया दो, क्रॉस। देखिए यहाँ पर दो दशमलव दो तीन, ये हमारा एग्जैक्ट आंसर है, जबकि आपको किताब में इसका आंसर दो दशमलव दो चार दिया गया है। क्यों? क्योंकि उसने दशमलव के बाद तीन चार डिजिट तक लिया है। इसके बाद हम एक डिजिट और लेंगे तो वो हो सकता है पाँच से ज़्यादा आए, पाँच से ज़्यादा आने पर इस तीन को चार कर दिया जाएगा। ये होता है। अगर आपको ऐसा सॉल्व करने को कहा जाए तो आप बिल्कुल यहाँ पर तीसरे अंक को भी लीजिए और उत्तर में आपको दो दशमलव दो तीन छः अगर आता है तो दो दशमलव दो चार उसको आप लिख सकते हैं। ठीक है। तीसरा प्रश्न है सात। सात के बाद हम दशमलव शून्य शून्य और शून्य शून्य लगा लेते हैं। सात अब आएगा दो दूनी चार, तीन तीन नौ ज़्यादा हो जाएगा तो हम दो दूनी चार ही लेंगे, बचेगा यहाँ पर तीन, फिर दशमलव यहाँ ले गए हम, प्लस टू किए ये फोर हुआ, शून्य शून्य नीचे ले आए। ठीक है। इसके बाद हमें संख्या ज्ञात करनी है तीन सौ के लिए हम चार के पीछे क्या लगाएं, चार और तीन ले लेते हैं हम, तीन तिया नौ, तीन चौक बारह, एक सौ उनतीस हुआ। चार लेने पर चार चौक सोलह की छः, हासिल आई एक, चार चौक सोलह और एक सत्रह, एक सौ छिहत्तर। हमें बड़ी संख्या लेनी होगी, चार के पीछे हम लेते हैं छः, छियालीस गुणा छः, छः छः छत्तीस की छः, तीन छः चौक चौबीस, पच्चीस छब्बीस सत्ताईस, दो सौ छिहत्तर, तीन सौ से छोटा है। ठीक है, एक और नंबर लेकर ट्राई करते हैं, सैंतालीस गुणा सात, सात ही सात ही उनचास, चार सात चौक अट्ठाईस, उनतीस तीस इकतीस बत्तीस, तीन सौ उनतीस, जो कि बड़ा हो जाएगा, हमें छः लेना होगा, छियालीस, यहाँ पर भी छः, हमारा संख्या आएगा दो सौ छिहत्तर। दस में से छः गया चार, नौ में से सात गया दो और दो में से दो गया कुछ नहीं। शून्य शून्य हमने नीचे लिया, छः को जोड़ा, यहाँ पर हो जाएगा बावन, ये हो गया बावन। अब देखिए हमने एक अंक तो लिया है, दूसरा अंक अंक हम लाएंगे। अब बावन के पीछे हम क्या लगाएं कि चौबीस सौ बन जाए, तो बावन के पीछे हम लेते हैं सीधे सीधे पाँच लेकर देखते हैं हम, पाँच पंचे पच्चीस, दो पाँच दूनी दस और दो बारह की दो, हाथ आई एक, पाँच पंचे पच्चीस और एक छब्बीस, दो छः दो चार, जो कि ज़्यादा हो जाएगा यहाँ पर, तो हम चार लेते हैं। ये संख्या हमारी ज़्यादा हो गई तो हम छोटी संख्या ले सकते हैं, संख्या हमारी कम है तो हम बड़ी संख्या ले सकते हैं। ये आपको समझकर खुद निकालना होगा। चार चौक सोलह का छः, हाथ आई एक, चार दूनी आठ और एक नौ, चार पंचे बीस, दो हज़ार छियानवे, ये सही है। चार यहाँ लिया हमने, चार यहाँ, दो हज़ार छियानवे इसको माइनस किया, दस में से छः गया चार, नौ में से नौ गया शून्य, तीन में से शून्य गया तीन। मैं आपको घटाने का प्रोसेस पूरा नहीं बताती, ये इसमें से उधार, ये उसमें से उधार लिया, ऐसा नहीं बताती। मैं सीधे सीधे दस और दस और नौ, तीन ऐसा करते जाती हूँ। उस चीज़ को आप समझें और समझ कर सॉल्व करें, है ना। तो देखिए, आपको इस प्रश्न को मैं तीसरी डिजिट तक और सॉल्व करके दिखाती हूँ, जो कि इन दोनों प्रश्न में किया गया है। तीन सौ चार आया। अब इसके बाद हम इस फिर से इस चार को जोड़ देते हैं, पाँच दो आठ हो गया ये। अब तीन सौ चार, यहाँ पर हमें एक शून्य का जोड़ा और लेना होगा, जो कि आ जाएगा यहाँ, ठीक है, तीस हज़ार चार सौ ये आ गया हमारा। अब पाँच सौ अट्ठाईस के पीछे हम कौन सी संख्या लें कि तीस हज़ार चार सौ से कुछ कम आए, तो हम पाँच दो आठ के पीछे लेते हैं पाँच गुणा पाँच, पाँच पंचे पच्चीस का पाँच दो, पाँच अट्ठे चालीस और दो बयालीस, पाँच दूनी दस और चार चौदह, पाँच पंचे पच्चीस और एक छब्बीस, छोटा है पाँच दो आठ छः गुणा छः, छः छः का छत्तीस का छः तीन, छः अट्ठे अड़तालीस, उनचास पचास इक्यावन का एक हताई पाँच, छः दूनी बारह, पाँच सत्रह का सात हताई एक, छः पंच तीस और एक इकतीस, ये हो जाएगा ज़्यादा, तो हमें ये लेना होगा पाँच बार में ये पाँच। अब ये आया छब्बीस हज़ार चार सौ पच्चीस, दस में से पाँच गया पाँच, नौ में से दो गया सात, तीन में से तेरह में से चार गया, तीन का हम तेरह बन जाएगा, नौ चार तेरह, यहाँ पर नौ आ जाएगा, ये बन जाएगा नौ में से छः गया तीन, ये हो जाएगा क्रॉस। तो यहाँ पर देखिए दो दशमलव दो चार, दो दशमलव छः चार पाँच, इसको दो दशमलव छः पाँच लिखा जाएगा। उत्तर बराबर दो दशमलव छः चार पाँच या दो दशमलव छः पाँच, यहाँ पर वर्गमूल लिया जाएगा। इस तरह से हमें तीसरी संख्या पाँच या पाँच से ज़्यादा होती है तो इस दूसरे नंबर की संख्या को एक बढ़ा दिया जाता है। यही इन दो प्रश्नों में किया गया है, जो कि आ, मैंने आपको तीसरे प्रश्न में करके बताया। तो आप दोनों में से किसी भी तरीके से इसको सॉल्व कर सकते हैं और अपने उत्तर को प्राप्त कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको ये सब प्रश्न समझ में आए होंगे। और आज के वीडियो में बस इतने ही प्रश्न। अगले प्रश्नों को हम देखते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and thank you.